जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी शानदार तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आपके लिए अगर हम बात करें, आज हम डिस्कस करने वाले हैं 50 प्लस मैनेजमेंट के इंपॉर्टेंट एंड सेलेक्टेड क्वेश्चंस यहाँ पे हम देखने वाले हैं। दोस्तों लास्ट में कुछ हम इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चंस और भी डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम में, आपके आने वाले जो शिफ्ट हैं उसमें आपको देखने को मिल सकते हैं। तो कंप्लीट दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस को देखिए एंड लास्ट तक देखिए। फास्टली देख सकते हैं आप सभी वीडियो को, स्पीड के साथ देख सकते हैं रिवीजन के लिए, बट आप सभी लास्ट तक देखिए जितने भी क्वेश्चन आपको कराए जाएं, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। ये हमारा नेक्स्ट पार्ट है। आप जितने भी वीडियो प्रोवाइड किए उन सभी वीडियो को आप सभी देख सकते हैं। दोस्तों आप अपना रिव्यू जरूर दिया करिए, कमेंट आप सभी जरूर किया करिए वीडियो से रिलेटेड कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है, एंड कमेंट करके ज़रूर बताया करें। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के इस फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। जो समन्वय संगठन है, समन्वय संगठन का जो प्रथम सिद्धांत है अगर हम देखें तो इसे प्रबंध का प्रथम सिद्धांत भी कहा जाता है। दोस्तों याद रखना है आपको कि समन्वय जो है आपका, समन्वय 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 जो है ना दोस्तों आपका, ये संगठन का प्रथम सिद्धांत है और इसे ही अगर हम देखें तो प्रबंध का भी प्रथम सिद्धांत माना जाता है। तो दोस्तों अगर आपसे क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि संगठन का प्रथम सिद्धांत क्या है तो आपको याद रखना है समन्वय, या प्रबंध का प्रथम सिद्धांत क्या है तो दोस्तों आपको माना जाता है प्रबंध का प्रथम सिद्धांत भी अगर हम देखें तो समन्वय को माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखें दोस्तों क्वेश्चन सेकंड है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड आपका यहाँ पे देखने को मिलता है आपको आदेश की एकता। आदेश की एकता से क्या अभिप्राय है दोस्तों? संगठन में जो कार्यरत कर्मचारी हैं, संगठन में कार्यरत कर्मचारी केवल एक अधिकारी से यदि आदेश प्राप्त करें, अगर आपकी बात करें कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसमें जो केवल एक अधिकारी से अगर कोई आपके देखें जो आदेश प्राप्त किया जाता है, आदेश जो लिए जाते हैं वो अगर हम देखें तो एक तरह से आदेश की एकता से, एकता के अंतर्गत आता है। यानी आपसे पूछा जाए आदेश की एकता से क्या अभिप्राय है तो संगठन में कार्यरत कर्मचारी केवल एक अधिकारी से आदेश प्राप्त करें तो ये कहलाता है आदेश की एकता। वैज्ञानिक प्रबंध के जनक कौन है आपके? तो वैज्ञानिक प्रबंध के जनक माने जाते हैं एफ डब्ल्यू टेलर, ठीक है। प्रधानमंत्री की अगर हम बात करें तो ये कार्यालय स्टाफ अभिकरण का प्रकार है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर हम बात करें प्रधानमंत्री की तो ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये कार्यालय स्टाफ अधिकरण अभिकरण के प्रकार के अंतर्गत अगर हम देखें, यानी कि प्रधानमंत्री का जो पद है एक तरह से वो आपके कार्यालय स्टाफ के अंतर्गत आता है, ठीक है। दोस्तों आपको याद रखना है कि स्टाफ अभिकरण जो है ना आपके, ये इन्हें तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भागों में दोस्तों आपको याद रखना है? सामान्य स्टाफ, सहायक स्टाफ और तकनीकी स्टाफ। अगर हम बात करें, आपसे ये पूछा जाए कि स्टाफ अभिकरण कितने भागों में बांटा है तो आपको याद रखना है तीन भागों में बटा हुआ है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि नौकरशाही का जो संगठनात्मक रूप की व्याख्या सबसे पहले किसने की थी दोस्तों, तो आपको याद रखना है मैक्स वेबर ने दी थी। इंपॉर्टेंट है, आप सभी यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि नौकरशाही के संगठनात्मक रूप की जो व्याख्या सबसे पहले किसने दी, तो आपको दोस्तों याद रखना है वेबर ने दी थी। ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के लिए, इसका आप सभी कमेंट करके बताइएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। श्रमिक एवं प्रबंधकों के बीच बराबर भागीदारी का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? सभी के कमेंट आने चाहिए दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संगठन के क्षेत्र में जो आपके देखें कि शास्त्रीय सिद्धांत है दोस्तों, संगठन के क्षेत्र में शास्त्रीय सिद्धांत को अगर हम बात करें तो सर्वोपरि सिद्धांत माना जाता है। किसे? शास्त्रीय सिद्धांत को। शास्त्रीय सिद्धांत को सर्वोपरि सिद्धांत आपके माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है समन्वय संगठन का प्रथम सिद्धांत है किसके अनुसार? तो आपको याद रखना है दोस्तों मोने के अनुसार। अभी मैंने आपको बताया कि जो संगठन का प्रथम सिद्धांत क्या है दोस्तों, तो आपको याद रखना है समन्वय। ये किसके अनुसार है? तो आपको याद रखना है मोने के अनुसार। किसके अनुसार? मोने के अनुसार। ठीक है, नेक्स्ट है प्रबंध के कार्यानुमान का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? दोस्तों आप याद रखिएगा टेलर ने प्रतिपादित किया था। प्रबंध का जो कार्यानुमान सिद्धांत है किसने प्रतिपादित किया? तो टेलर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। वैज्ञानिक प्रबंध की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग अगर हम देखें किसने किया था, तो 1910 ईस्वी में अगर हम देखें लुई ब्रैंडिस ने किया था। ठीक है, वैज्ञानिक प्रबंध की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग जो है 1910 ईस्वी में लुई ब्रैंडिस के द्वारा किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है नौकरशाही शब्द का अगर हम देखें कि सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो विसेंट डी गोर्नी। नौकरशाही शब्द का सर्वप्रथम जो प्रयोग आपके यहाँ पे देखिए प्रयोग किसने किया था, तो विसेंट डी गोर्नी के द्वारा किया गया था। थॉमस कार्लाइल ने नौकरशाही को महाद्वीपीय कंटक कहा है। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, अगर हम देखें आपसे क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा कि नौकरशाही जो आपके नौकरशाही अगर हम देखें जो एक तरह से सिद्धांत है, या इसे अगर हम देखें महाद्वीपीय कंटक किसने कहा था, दोस्तों नौकरशाही को महाद्वीपीय कंटक थॉमस कार्लाइल के द्वारा कहा गया था। अगर आपसे पूछा जाए निर्देशन के तत्व कौन-कौन से हैं, तो दोस्तों निर्देशन के तत्वों में पर्यवेक्षण, अभिप्रेरणा, नेतृत्व, संप्रेषण को शामिल किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिएगा। निर्देशन की आवश्यकता प्रबंध के अगर हम देखें तो अगर हम बात करें निर्देशन की जो आवश्यकता होती है प्रबंध के किन किन स्तरों पर होती है, ऐसा आपके क्वेश्चन पूछा जाए। जैसे आपको पता है कि प्रबंधन के तीन स्तर होते हैं। पहला होता है आपके देखें तो निम्न स्तर, मध्य स्तर और उच्च स्तर। तो अगर आपसे पूछा जाए निर्देशन की आवश्यकता प्रबंध के कितने स्तरों में होती है, दोस्तों सभी स्तरों में होती है। निम्न में भी होती है, मध्य में भी होती है और उच्च में भी होती है। निर्देशन का कार्य किया जाता है अगर हम देखें किसके बाद, दोस्तों निर्देशन का जो कार्य होता है ना वो नियोजन और संगठन और नियुक्तिकरण के बाद होता है। यानी सबसे पहले आपकी प्लानिंग बनेगी, then planning के बाद आपके ऑर्गेनाइजेशन संगठन बनेगा, संगठन के बाद आपकी स्टाफिंग होगी, स्टाफिंग के बाद आपका क्या होगा दोस्तों, निर्देशन होगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है निर्देशन का कार्य होता है नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण के बाद। ठीक है तो बजट से क्वेश्चन आपके बन रहे थे तो मैंने कुछ डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है आपके लिए। बिक्री बजट क्या होता है दोस्तों, तो एक विवरण है जिसमें एक संगठन जो है ना भविष्य में बिक्री की मात्रा तथा प्राप्त होने वाले मूल्य की अपेक्षा करता है। तो दोस्तों ये क्या कहलाता है, ये बिक्री बजट कहलाता है।
क्षमा उत्पादन बजट की अगर हम बात करें, एक विवरण है जिसमें एक संगठन भविष्य में जो निश्चित समय है, भविष्य में जो निश्चित समय के अंतर्गत उत्पादन की अपेक्षा करता है, वो दोस्तों कहलाता है उत्पादन बजट, जिसमें एक संगठन जो है भविष्य में, ठीक है, भविष्य की बात की गई, भविष्य में निश्चित समय के अंतर्गत उत्पादन की अपेक्षा करता है, उत्पादन बजट कहलाता है। आपसे पूछा जाए रोकड़ बजट क्या होता है दोस्तों, तो एक निश्चित समय में रोकड़ का कितना अंतर्गमन और कितना बहिर्गमन हुआ है, इस बात का पूर्वानुमान लगाना रोकड़ बजट कहलाता है। पूंजी बजट क्या होता है दोस्तों, तो अनुमानित व्यय जो है दीर्घकालीन संपत्तियों के किराए के लिए, जैसे नई फैक्ट्री के लिए किराए के लिए, अथवा मुख्य जो उपकरणों को अगर आप क्रय करते हैं, खरीदते हैं, तो ये एक तरह से आपके पूंजी बजट के अंतर्गत आएगा। आपका जो कैपिटल है आप उससे एक्सपेंड करेंगे, कोई भी आप, अगर हम बात करें इक्विपमेंट ले, लेते हैं आप सभी, या अगर हम बात करें कोई नई फैक्ट्री के किराए के लिए अगर आप पे करते हैं, तो ये एक तरह से पूंजी बजट के अंतर्गत आता है। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट है आपके लिए, स्पैन का अर्थ क्या होता है, तो यह वह दूरी होती है दोस्तों जो किसी व्यक्ति के अंगूठे और कनिष्ठ उंगली को फैलाने से बनती है। इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है दोस्तों उसे बोलते हैं स्पैन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ऐसी टर्मिनोलॉजी आपसे पूछी जा सकती है। एंड दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है ना, वीडियो को लास्ट जरूर, आप वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। दोस्तों आपको याद रखना, नियंत्रण से आशय अगर हम देखें, नियंत्रण से आशय आदेश, निर्देश या नियंत्रित करने वाले अधिकार या सत्ता से होता है, ठीक है। नियंत्रण से आशय किससे है दोस्तों, तो निर्देश या नियंत्रित करने वाले अधिकार या सत्ता से होता है। आपसे पूछा जाए नियोजन जो है ना दोस्तों प्रबंध का पहला महत्वपूर्ण कार्य है, स्टार लगा लीजिएगा, नियोजन जो है ना प्रबंध का पहला महत्वपूर्ण कार्य है। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों कि नियोजन और नियंत्रण एक दूसरे के अगर हम बात करें पूरक हैं, संपूरक हैं, इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है कि नियोजन और नियंत्रण जो है ना दोस्तों एक दूसरे के पूरक होते हैं, ठीक है। नियंत्रण अगर हम बात करें प्रबंध का प्रारंभिक कार्य है, अंतिम कार्य है, ऐसा पूछा जाए तो आपको याद रखना है नियंत्रण प्रबंध का अंतिम कार्य होता है, ठीक है। किसी समस्या को हल करने के लिए कार्यविधि की पहचान करना और चुनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है दोस्तों, तो निर्णयन कहलाती है। कोई समस्या है उसे हल करने के लिए जब आप कोई कार्यविधि, कोई आप कार्यविधि की पहचान करेंगे, उससे उसे चुनेंगे, उसे सेलेक्ट करेंगे, तो ये दोस्तों क्या कहलाता है, एक निर्णय कहलाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट क्वेश्चन की कुंटेज एवं डोनेल के अनुसार निर्णय जो है ना, निर्णयन जो है ना दोस्तों आपके नियोजन की आत्मा होती है। स्टार लगा लीजिएगा, निर्णयन जो है ना आपके नियोजन की आत्मा होती है, किसके अनुसार आपसे पूछा जा सकता है, तो कुंटेज एवं डोनेल के अनुसार, ठीक है। निर्णय का शाब्दिक अर्थ क्या होता है दोस्तों, तो अगर हम देखें निर्णय का शाब्दिक अर्थ होता है अंतिम परिणाम तक पहुंचना, जबकि व्यवहारिक रूप से क्या होता है, निष्कर्ष तक पहुंचना, ठीक है। तो याद रखिएगा निर्णय का शाब्दिक अर्थ यदि आपसे पूछा जाए तो अंतिम परिणाम तक पहुंचना है, व्यवहारिक रूप से देखें तो निष्कर्ष तक, ठीक है, निष्कर्ष तक पहुंचना। यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बनते हैं आपके एग्जाम में, आपको ऑप्शन दे देगा इन आठ चरणों में कि कौन सा इनमें से जो कि प्रक्रिया के चरण हैं या कौन से नहीं हैं, ऐसा क्वेश्चन आपके बन सकता है। तो आपको दोस्तों याद रखना है कि निर्णय लेने की प्रक्रिया के आठ चरण हैं। कितने हैं आपके? आठ चरण हैं। कौन कौन से हैं दोस्तों? व्यवसाय समस्या की पहचान करना, व्यवसाय में जो आपकी समस्या आ रही है उसकी पहचान करना, डेटा व सूचना का संग्रह, उद्देश्य का निर्धारण, निर्णय को लागू करना, मौजूदा विकल्पों की खोज, विकल्पों के संभावित परिणाम का मूल्यांकन, निर्णय का मूल्यांकन और वैकल्पिक समाधानों का विश्लेषण। दोस्तों ये निर्णय लेने की प्रक्रिया के आठ चरण देखने को आपको मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है कि ड्रकर के अनुसार अगर हम देखें निर्णय जो है ना विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन होता है। ड्रकर के अनुसार जो निर्णय है वो विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन होता है। दोस्तों इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, आपसे ऐसा पूछा जाएगा कि जो निर्णय है विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है किसके अनुसार, तो ड्रकर के अनुसार। अगर आपसे दोस्तों पूछा जाए निर्णय के प्रकार कौन कौन से, तो कार्यात्मक और अकार्यात्मक दो तरह के आपके निर्णय होते हैं दोस्तों, कार्यात्मक और अकार्यात्मक दो तरह के निर्णय दोस्तों आपके होते हैं, कार्यात्मक और अकार्यात्मक। दोस्तों आपसे एक टर्मिनोलॉजी पूछी जा सकती है कि बुद्धिमत्ता से क्या अर्थ होता है, तो आपको याद रखना है दोस्तों दूरदर्शिता का सृजन, समस्याओं को हल करना और बड़ी मात्रा में जानकारी की व्याख्या करना। ठीक है, बड़ी मात्रा में जानकारी की व्याख्या करना। तो बुद्धिमत्ता से क्या अर्थ है? दूरदर्शिता का सृजन, समस्याओं को हल करना और बड़ी मात्रा में जानकारी की व्याख्या करना, ये बुद्धिमत्ता के अंतर्गत अगर हम देखें तो आपके आता है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके कि अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय कहा है किसने, तो आपको याद रखना है रेंसिस लिकर्ट ने। किसने कहा है दोस्तों? रेंसिस लिकर्ट के द्वारा कहा गया है अभिप्रेरणा को प्रबंध का हृदय। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए अभिप्रेरणा क्या होती है, जिसे आप जानते हैं मोटिवेशन के रूप में, दोस्तों ध्यानकर्षण या लालच की कला जो व्यक्ति में किसी कार्य को करने की इच्छा एवं जिज्ञासा उत्पन्न कर दे। कोई आप कर रहे हैं ना, जैसे कि आपके आपको आप कर रहे हैं पटवारी की तैयारी, ठीक है, अब आपको पटवारी की तैयारी करने के लिए अगर कोई आपके पास ऐसा जो लालच है, या आपको अगर हम बात करें कि आपको ऐसे इस कार्य को करने की कोई इच्छा जागृत कर दे, कोई जिज्ञासा, कोई आपके अंदर खुद से एक मोटिवेशन सा आ जाए, तो वही तो आपकी अभिप्रेरणा कहलाती है। यानी कि किसी कार्य को करने की जो इच्छा आ जाए वही आपके अगर हम देखें जो इच्छा उत्पन्न कर दें, ठीक है, जो इच्छा उत्पन्न कर दे वो कहलाती है आपका अभिप्रेरणा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। देखिए पेवेलियन मॉडल के अनुसार दोस्तों आपको याद रखना है कि मनुष्य का व्यवहार सीखी हुई प्रेरणाओं से प्रभावित होता है। पेवेलियन मॉडल के अनुसार जो मनुष्य का व्यवहार है वो सीखी हुई प्रेरणाओं से प्रभावित होता है, ठीक है। दोस्तों आपको याद रखना है अभिप्रेरणा कितने प्रकार की होती है, तो दो प्रकार की होती है, एक मौद्रिक होती है, एक अमौद्रिक होती है। दोस्तों आपको याद रखना है जो प्रेरणा अभिप्रेरणा है ना वो दो प्रकार की होती है, एक मौद्रिक होती है, एक अमौद्रिक होती है। जैसे कि आपको एक पूछा जाए कि बालक किसी कार्य को यदि अपनी इच्छा से करता है तो वो कैसी प्रेरणा होगी, वो एक सकारात्मक प्रेरणा होगी। एक अगर हम बात करें पॉजिटिव मोटिवेशन, खुद से उसने अपनी इच्छा से किया है, ठीक है। फिर अगर हम बात करें दोस्तों नेक्स्ट जो है कि कुंटेज एवं डोनेल के अनुसार अधीनस्थों के मार्गदर्शन एवं पर्यवेक्षण का जो प्रबंध की कार्य, यानी कि यह क्या कहलाता है दोस्तों, निर्देशन कहलाता है। यानी कि अधीनस्थों के मार्गदर्शन और पर्यवेक्षण का जो प्रबंध है, प्रबंध का जो कार्य है क्या कहलाता है दोस्तों, ये कहलाता है निर्देशन। क्या कहलाएगा, ये निर्देशन कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है पर्यवेक्षण की जो मानवीय तत्वों से युक्त परिभाषा दी थी किसने दी थी दोस्तों, विलियमसन ने दी थी।
पर्यवेक्षण की जो मानवीय तत्वों से युक्त परिभाषा दी हो किसने दी है? विलियमसन ने दी है। अगर आपसे पूछा है दोस्तों पर्यवेक्षण की कितनी तकनीकें हैं जो कि वर्णित की हैं, तो छः छः तकनीकें वर्णित की है किसके अनुसार? मिलेट। ठीक है, मिलेट के अनुसार अगर हम देखें पर्यवेक्षण की छह तकनीकें जो कि आपके वर्णित है। ठीक है, संचार क्या होता है दोस्तों? संचार वह प्रक्रिया होती है जिसमें पांच तत्व अनिवार्य होते हैं दोस्तों, संप्रेषक, माध्यम, सूचना, प्राप्तकर्ता और फीडबैक। दोस्तों संचार वह प्रक्रिया जिसमें कितने तत्व अनिवार्य होते हैं? पांच तत्व अनिवार्य होते हैं, संप्रेषक, माध्यम, सूचना, प्राप्तकर्ता और फीडबैक। ठीक है, संदेश के निहित भाव को समझने की प्रक्रिया दोस्तों क्या कहलाती है? तो याद रखिएगा डिकोडिंग कहलाती है। संदेश के निहित भाव को समझने की जो प्रक्रिया होती है ना दोस्तों, डिकोडिंग कहलाती है। ठीक है, यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि अनौपचारिक संचार चैनल को संदर्भित करता है, यह आपके कहलाता है दोस्तों ग्रेप वाइन या अपुष्ट समाचार कहलाता है। ठीक है, प्रत्यायोजन क्या कहलाता है दोस्तों? याद रखिएगा सत्ता का एक स्थान पर ही सिमट कर ना रहना बल्कि इसका हस्तांतरण होना। ठीक है, ये क्या कहलाता है दोस्तों? ये सत्ता का प्रत्यायोजन कहलाता है। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपके ऐसा आपको यहाँ पे बात करें कि प्रत्यायोजन एक कल्पना है, ये कथन किसका है, ऐसा क्वेश्चन बनेगा दोस्तों कि प्रत्यायोजन एक कल्पना है, यह कथन किसका है, तो आपको याद रखना है फॉलेट का कथन है। किसका कथन है दोस्तों? फॉलेट का कथन है कि प्रत्यायोजन एक कल्पना है, यह कथन अगर हम बात करें किसका है तो फॉलेट का है। ठीक है, प्रत्यायोजन के तत्व कौन कौन से दोस्तों याद रखना है, सत्ता, कार्य और उत्तरदायित्व। प्रत्यायोजन के तत्व कौन कौन से, तो आपको याद रखना है सत्ता, कार्य या उत्तरदायित्व। ठीक है, अगर हम बात करें निम्न स्तरीय प्रबंधकों के लिए अधिक उपयुक्त कौन सा होता है, अगर आपको ऑप्शन दे दिया जाए विकेंद्रीकरण, केंद्रीकरण जिसे आप जानते हैं सेंट्रलाइजेशन, या विकेंद्रीकरण को हम बोलते हैं डिसेंट्रलाइजेशन, तो जो निम्न स्तरीय प्रबंधकों के लिए अधिक उपयुक्त होता है वो होता है दोस्तों डिसेंट्रलाइजेशन। ठीक है, डिसेंट्रलाइजेशन जो होता है ना आपके विकेंद्रीकरण जो होता है वो अधिक उपयुक्त होता है आपके। दोस्तों केंद्रीकरण क्या होता है, सेंट्रलाइजेशन क्या होता है, तो वह डिग्री जिस पर जिस पर संगठन में किसी एकल बिंदु पर, एकल बिंदु यानी सेंटर, सेंट्रलाइजेशन यानी सेंटर, तो एक तरह से संगठन में किसी एकल बिंदु पर निर्णय लेना जो केंद्रित होता है, कोई एक व्यक्ति है उस पर अगर निर्णय लेना केंद्रित होता है वही सेंट्रलाइजेशन होता है। अब जैसे जो दोस्तों निम्न स्तर होता है ना, निम्न स्तर के ऊपर मध्य स्तर होता है, मध्य स्तर के ऊपर शीर्ष उच्च स्तर होता है, तो ये सेंट्रलाइजेशन नहीं होगा क्योंकि निम्न स्तर के ऊपर भी आपके देखें तो कोई संस्था कार्य कर रही, यानी कि कोई व्यक्ति कार्य कर रहा है उस पर निर्भर करेगा, फिर उसके ऊपर निर्भर करेगा, तो एक तरह से अगर हम बात करें तो ये सेंट्रलाइजेशन नहीं आएगा, डिसेंट्रलाइजेशन होता है। तो सबसे अधिक उपयुक्त होता है डिसेंट्रलाइजेशन, जो कि निम्न स्तर प्रबंधकों के लिए। अगर आपसे पूछा जाए विकेंद्रीकरण चार प्रकार का होता है, कौन कौन से प्रकार होते हैं दोस्तों? पहला होता है प्रशासनिक, कार्यात्मक, राजनैतिक और भौगोलिक। तो विकेंद्रीकरण कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए पंचायती राज संस्थाएं प्रतीक है किसका, तो ये दोस्तों विकेंद्रीकरण का प्रतीक होते हैं। और प्रत्यायोजन सिद्धांत के ठीक विपरीत सिद्धांत कौन सा होता है दोस्तों? केंद्रीकरण होता है। प्रत्यायोजन सिद्धांत के ठीक विपरीत सिद्धांत कौन सा होता है दोस्तों? केंद्रीकरण होता है।
तो ये थे दोस्तों आज के हमारे कंप्लीट क्वेश्चन। कैसे लगे आप सभी को, आपसे वीडियो को लाइक करके ज़रूर बताएं एंड दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पे अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल पे आप जुड़ जाइएगा। चैनल पे जुड़ने के लिए बस आपको क्या करना है दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगे आने वाले एग्जाम के लिए आपको इसी तरह से इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एंड जितने भी वीडियो आपको प्रोवाइड कीजिए आप सभी वीडियो को जरूर देखें। दोस्तों कम्युनिटी पोस्ट में डेली आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पोस्ट कर रहा हूँ, आप उनको ज़रूर अटेम्प्ट करें, ठीक है। डेली आप सभी चेक किया करें, एक्टिविटी आप सभी बनाए रखें, आपको हेल्पफुल होगा जितना भी चीज़ें आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.